हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम domain और hosting को integrate करेंगे। इससे पहले हम domain हमने बाय कर लिया है Namecheap से, hosting हमने बाय कर लिया है। मैंने आपको ए टू hosting बताया था, पर आपने जहाँ से भी बाय किया हो, होस्टिंगर या जो भी ब्लू होस्ट, बहुत सारी कंपनी है, तो domain और hosting दोनों को integrate करना पड़ता है। मीन्स हमने hosting जहाँ से बाय किया था वहाँ से हमको ईमेल आया था और वहाँ हमको जो नेम सर्वर है वो नेम सर्वर की इंफॉर्मेशन दी गई है। यहाँ मैं वही दिखा रहा हूँ। तो आपको भी जो भी आपकी hosting कंपनी है वहाँ से ईमेल आया है और वहाँ जो नेम सर्वर है वो नेम सर्वर बताए हैं, नेम सर्वर दो या चार बताए हैं। तो ये जो नेम सर्वर है वो नेम सर्वर को आपका जो domain रजिस्ट्रार जो Namecheap है या Godaddy है वहाँ जाके वो जो नेम सर्वर है उनको अपडेट करना पड़ता है, वहाँ ऐड करना पड़ता है। कैसे? ये Namecheap का अकाउंट है। आप Namecheap डॉट कॉम में जाएंगे, यहाँ साइन इन क्लिक करके अपना अकाउंट खोलिए, ओपन कर दीजिए जो अकाउंट बनाई है पहले से। यहाँ आप स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो आपके जितने भी domain है जो आप बाय कर चुके हैं वो यहाँ नीचे आएंगे, यहाँ डैशबोर्ड में यहाँ भी आते हैं, या आप ये जो यहाँ domain लिस्ट लिखा है यहाँ, यहाँ भी क्लिक करेंगे तो भी वो domain जो है जो आप बाय किए हैं आपने वो यहाँ दिखाई देंगे। अब यहाँ जो आपने domain खरीदा है, मैं आपको जो Website बनाना सिखा रहा हूँ उसमें मैं जो domain है ये domain online pro academy dot com, ये domain मैंने बाय किया है और ये domain मैं आपको integrate करना यहाँ से बताऊंगा। और ये जो domain है ये इसी नाम से हम Website बनाएंगे, online pro academy dot com. तो इसमें जो नेम सर्वर कैसे अपडेट करते हैं वो मैं बताता हूँ। यहाँ जो आपको ईमेल मिला है वहाँ जो दो नेम सर्वर है, ए टू hosting में हम दो जो NameServer, जो NameServer 3 ये जो है N S three dot A two hosting dot com और नीचे ये जो है N S four dot A two hosting dot com, ये दो NameServer हम यहाँ इससे हम काम प्रोसेस आगे करते हैं। तो ये जो NameServer है N S three dot A two hosting dot com, वो कॉपी कीजिए। यहाँ ये जो आपका Domain Name है, यहाँ लास्ट में यहाँ मैनेज लिखा है, वो मैनेज पे क्लिक कीजिए। मैनेज पे क्लिक करेंगे तो यहाँ ये NameServer लिखा आता है, ठीक है। यहाँ ये online pro academy dot com, हमने मैनेज पे क्लिक किया तो ये रहा NameServer. और यहाँ मैं NameServer ऑलरेडी चेंज कर चुका हूँ, पर यहाँ पहले Namecheap बेसिक डीएनएस लिखा हुआ आएगा, पहले ऐसा होता है। तो Namecheap बेसिक डीएनएस है लिखा है, उसकी जगह आप क्लिक करके कस्टम डीएनएस ले, ले लीजिए और नीचे ये जो यहाँ ब्लैंक स्पेस होगी, यहाँ क्लिक करके आप ये जो दो NameServer मैंने बताया आपको, N S three dot A two hosting dot com और N S four A two hosting dot com, वो पहले एन एस थ्री कॉपी कीजिए, यहाँ आइए और यहाँ उसको पेस्ट कीजिए। दूसरा जो है एन एस फोर वो कॉपी कीजिए, यहाँ आइए और यहाँ जो नीचे जो है वहाँ जो कॉपी किया है वो पेस्ट कीजिए, N S four A two hosting dot com आ जाएगा। और यहाँ ये जो साइन है सेव, वो सेव की साइन पे क्लिक करें। अब क्लिक करेंगे तो ये जो NameServer आपने यहाँ ऐड किए हैं वो अपडेट हो, होना यहाँ शुरू हो जाएगा। यहाँ मैसेज भी आ जाएगा कि ये जो आपने NameServer जो आपने चेंज किया है वो NameServer अपडेट होंगे और मैसेज भी आएगा कि अपडेट होने में 24 आवर्स लग सकते हैं। तो आप 24 घंटा, 24 घंटे से कभी-कभी ज़्यादा भी होता है, पर 24 घंटा तक आप वेट कीजिए। ये जो आपकी hosting कंपनी के जो NameServer है वो आपके जो domain रजिस्ट्रार जो Namecheap है उसमें जो आपका डीएनएस, आपका जो Domain Name है online pro academy dot com, उसके NameServer में वो NameServer अपडेट होने में 24 आवर लगेगा। तो 24 आवर आप फिर कुछ भी मत कीजिए, जस्ट वेट और देखिए 24 आवर में ये अपडेट हो जाएंगे। और अपडेट हो जाते हैं मतलब कि हमारा domain और hosting दोनों integrate हो जाए, हो गए हैं। फिर हम Website बनाना स्टार्ट कर सकते हैं।
ओके फ्रेंड्स, हाँ, अगर आपने Godaddy से परचेज किया है, Namecheap की जगह आपने Godaddy से परचेज किया है, तो Godaddy में आप जो अपना अकाउंट खोल ओपन करेंगे, आप साइन इन करके अकाउंट ओपन करेंगे। मैंने आपको बताया पहले ही, यूज़र नेम या ईमेल आईडी और पासवर्ड आपको डालना पड़ता है। तो आप जाएंगे तो मेरा जैसे कि Godaddy में भी मेरा अकाउंट है, इसमें मेरा एक domain है, वहाँ यहाँ भी मैनेज लिखा रहता है या ये डीएनएस लिखा ही रहता है, तो डीएनएस पे यहाँ क्लिक करें। Godaddy में आप जाए तो आपका जो भी यहाँ मेरा वो ये जो domain है वो नहीं है, ऑनलाइन प्रो अकेडमी जो है वो मेरे Namecheap में ही है, पर अगर Godaddy में हो तो कैसे वो मैं आपको बताता हूँ। तो आपका जो भी वो domain आपने परचेज़ किया है वो यहाँ आ जाएगा, domain में जो आपने परचेज़ किया है वो यहाँ आएगा, और यहाँ जो डीएनएस लिखा है वो डीएनएस पे क्लिक करें। डीएनएस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ ये नेम सर्वर ऐसे आ जाएगा। तो यहाँ नीचे जो नेम सर्वर हमने मैंने एंटर किया ही है, और चेंज करना हो तो यहाँ चेंज पे क्लिक करना होता है, और क्लिक करके अब यहाँ यहाँ नीचे ये जो ऑप्शन है I will use my own name server, उस पर क्लिक करना है। और जो भी आपके दो नेम सर्वर हो या चार हो वो यहाँ से यहाँ से कॉपी कीजिए। जैसे कि ये फर्स्ट वाला एन एस वन कॉपी, यहाँ के यहाँ जो ब्लैंक रहता है तो यहाँ वो कॉपी पेस्ट कर दीजिए। दूसरा वाला जो नेम सर्वर है, दूसरा, तीसरा, चौथा, तो सब यहाँ पेस्ट कर दीजिए और लास्ट में यहाँ सेव कर दीजिए। मैं यहाँ नहीं करूँगा क्योंकि ये मेरा दूसरा ये domain है। तो ये भी ट्वेंटी फोर आवर तो लगेगा, ट्वेंटी फोर आवर वो अपडेट होने में लगेगा। तो अपडेट हो तब तक आप वेट कीजिए। तो इस तरह से जो नेम सर्वर है उनको अपडेट करना है और ट्वेंटी फोर आवर आपको वेट करना है।